हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha Care चैनल। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जब एक महिला का गर्भ धारण हो जाता है तो उसके बाद उनके किन किन अंगों में सूजन आ सकता है। क्योंकि जब एक महिला गर्भवती होती है यानी कि उनका फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो उनके यूटरस के जाकर चिपकता है या फिर इम्प्लांट होता है तो उनके शरीर में बहुत सारे हार्मोन डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, जैसे कि प्रोजेस्टेरोन, ईस्ट्रोजन और एचसीजी हार्मोन। और बच्चे को पोषण देने के लिए महिला के शरीर में 50% यानी कि 50% ज़्यादा खून बनना शुरू हो जाता है और साथ ही साथ कई तरह के लिक्विड यानी कि तरल पदार्थ भी बनना शुरू हो जाता है, क्योंकि गर्भ में पल रहे बच्चे को भी माँ के शरीर से ही पोषण मिलता है। सो इसीलिए माँ के शरीर में ज़्यादा अमाउंट में खून बनना शुरू हो जाता है और साथ ही साथ बहुत सारे लिक्विड यानी कि तरल पदार्थ बनना भी शुरू हो जाता है। तो ज़्यादा खून और तरल पदार्थ बनने के वजह से एक गर्भवती महिला के डिफरेंट डिफरेंट अंगों में सूजन आ सकता है। तो चलिए हम बात करते हैं कि जब आपका गर्भ ठहरता है तो आपके किन किन अंगों में सूजन आ सकता है। सो पहला जो अंग है वो है ब्रेस्ट। जब आपका गर्भ ठहरता है और आपका इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल हो जाता है तभी से ही आपका शरीर बच्चे के लिए खाना बनाना शुरू कर देता है और बच्चे का खाना बनाने में जो अंग अहम भूमिका निभाता है वो है आपका ब्रेस्ट। तो ब्रेस्ट के तरफ ज़्यादा ब्लड फ्लो होने लगता है और जो हार्मोन होते हैं वो ब्रेस्ट को नरिश करने लगते हैं, तो इसके वजह से ब्रेस्ट में सूजन आ सकता है। आपका ब्रेस्ट आपको फूला फूला हुआ लगेगा और इसके तरफ ब्लड सर्कुलेशन बढ़ने के वजह से ब्रेस्ट का साइज़ भी बढ़ने लगेगा, उसमें सूजन आने लगेगा, ब्रेस्ट बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएगा। ब्लड सर्कुलेशन ज़्यादा होने के वजह से ब्रेस्ट के जो नसें या फिर आर्टरीज या फिर वेन वो उभर के दिखने लगेंगे। आप क्लियरली नीली नीली वेन और आर्टरी देख सकते हैं। दूसरा जो अंग जिसमें सूजन आ सकता है प्रेगनेंसी के दौरान या फिर प्रेगनेंसी ठहरने के बाद वो है आपका होंठ। हार्मोनल चेंजेस के वजह से एक गर्भवती महिला का होंठ में भी सूजन आ सकता है। तीसरा जो अंग जिसमें सूजन आ सकता है वो है आपका नाक। हार्मोनल चेंजेस के वजह से आपके नाक में जो इंटरनल ग्लैंड्स है वो फूल सकते हैं और आपका नाक में भी सूजन आ सकता है। बहुत सारे महिलाओं को इस दौरान नोज ब्लीडिंग का भी प्रॉब्लम रहता है। चौथा जो अंग जिसमें सूजन आता है प्रेगनेंसी की वजह से वो है आपके मसूड़े। हार्मोनल चेंजेस के वजह से आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ने लगता है, तो इसके वजह से गम के एरिया में भी सूजन आ सकता है और बहुत सारे महिलाओं को गम ब्लीडिंग का भी शिकायत होता है। सो, जब आपका प्रेगनेंसी कंफर्म होता है तभी से ही आपको डेंटल चेकअप रेगुलरली करवाना चाहिए। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान खून और तरल पदार्थ की मात्रा बढ़ने के वजह से एक महिला के चेहरे में भी सूजन आ सकता है। चेहरे में सूजन आने के पीछे प्रेगनेंसी हार्मोन ही रेस्पॉन्सिबल होते हैं। इसके अलावा Early Pregnancy में एक महिला के जननांग में भी सूजन आ सकता है, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन जननांग के तरफ भी बढ़ने लगता है और हार्मोनल चेंजेस भी होने लगता है, तो इसके वजह से बहुत सारे प्रेग्नेंट महिलाओं को यूरिन पास करते समय तकलीफ होता है। लेकिन सबसे ज़्यादा जिस अंग में सूजन आता है वो है एक गर्भवती महिला का पैर और पेंडोली।
जब प्रेगनेंसी कंफर्म होता है तब तो इतना ज़्यादा सूजन नहीं होता है पैर में, लेकिन जब बच्चे का वजन धीरे धीरे बढ़ने लगता है, यानी कि सेकेंड ट्राई सेमेस्टर या फिर थर्ड ट्राई सेमेस्टर में, तो शरीर का जो ऊपरी हिस्सा है वो भारी हो जाता है और ऊपरी हिस्सा का पूरा भार शरीर के निचले हिस्से यानी कि पैर और पेंडुली पर पड़ता है। इसीलिए लगभग 90% महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान पैर और पेंडुली में तेज सूजन महसूस होता है। सो, प्रेगनेंसी के दौरान इन सारे अंगों में सूजन आना आम बात होता है, यानी कि नॉर्मल होता है, लेकिन अगर ये सूजन बहुत ज़्यादा एक्सेसिव हो तो ये बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है। सो, अगर आपको बहुत ज़्यादा सूजन हो रहा है तो मेडिकल टर्म में हम उसको एडेमा बोलते हैं। सो, अगर आपको ज़रूरत से ज़्यादा सूजन हो रहा है तो आपको अपने गायनेकोलॉजिस्ट से ज़रूर मिलना चाहिए। एक बात यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आपको पैर में या फिर पेंडुली में सूजन है तो आप उससे राहत पाने के लिए हल्के गुनगुने पानी में अपना पैर कुछ देर के लिए डुबो के रख सकते हैं। आप चाहे तो उस हल्के गुनगुने पानी में थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। सो, सो और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए stay healthy and stay happy.